नमस्कार मेगा नाम है विपिन चोधरी और आप देख रहे हैं बीएच बीसी नियूस चंदियान दो में भले ही बारत को नाकामी हासिल हो लिकिन ऐसी विफलताओं से सीख लेकर आगे बनने का होसला कोई इसरो से सीखे भारती अंतरिक्स एजेंसी इसरो ने अंतरिक्स में एक और कदम आगे बढ़ाते हुए एक रोबोट को अंतरिक्स भेजने का फैसला किया है जी हाँ जल्द ही इसरो अंतरिक्स में इंसानों को भेजने वाला है गगनियान मिशन में जाने वाले रोबोट की एक वीडियो सामने आ गई है जिसमें वहां किसी फीमेल की तरह नजर आ रही है मिशन गगनियान के तहट इस रोतीन अंत्रिक्ष यातिनों को धर्ती से अंत्रिक्ष में ले जाएगा और उनकी ये यात्रा साथ दिन की होगी हलाकि अपनी पहली कलती से सीखते हुए इस मिशन को पूरा सफल बनाने के लिए एक योजना भी तयार कर दी है योजना ये है कि इसमें तिन इंसानों से पहले अंत्रिक्ष में एक हुमन रोबोट को भेगा जाएगा इस हुमन रोबोट में मानव शरीर से कुछ मशीने लगाई गई हैं इस मिशन में मानव शरीर की सरत्मा पर क्या प्रवाप पड़ेगा और या कुछ बदलाव होगा उसका अध्यानी शुरू करेगा ताकि जब असल की इंसान इस मिशल पर जाएं तो किसी तरह की कोई परेशानी सामने ना आए आपको बता दें इंसानों से पहले अंत्रिक्ष पर जाने वाली हुमन रोबोट का नाम वियो मित्र रखा गया है इसको मानव रहित यान में बठाकर अंत्रिक्ष की यात्रा कराई जाएगी बता दें गगन यान मिशन को साल 2021 दिसंबर में लौच किया जाएगा लेकिन इससे पहले वियो मित्र को अंत्रिक्ष भेंजने की योजना है वियो रोबोट प्येच्च बीशियोस साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूले